हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज के हम एक और नई वीडियो में आपके साथ, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो कि जीके के हैं। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। पंद्रह क्वेश्चन लेके आया हूँ, आप देखिए आप कितने क्वेश्चंस का सही आंसर दे सकते हो, ठीक है। और फिर कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि आपने कितने सही किए। तो चलते हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन दिया है, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था। पहला क्वेश्चन है गुलाम वंश का संस्थापक कौन था। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखो गुलाम वंश का संस्थापक कौन था, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, राउरकेला स्टील प्लांट कहाँ पर है। तो राउरकेला स्टील प्लांट कहाँ पर है ये सबको पता होगा, ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ, ये उड़ीसा में है, ठीक है। राउरकेला स्टील प्लांट कहाँ पे है, उड़ीसा में। अगला क्वेश्चन है आंध्र प्रदेश की राजधानी कहाँ है। तो आंध्र प्रदेश की राजधानी आपको पता होगी हैदराबाद। अगला क्वेश्चन है निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है। तो तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, तो इतनी प्रकाश में निर्वात की चाल होती है। चाल का फार्मूला जानते ही होगे, ठीक है, दूरी बट्टे समय। अच्छा अगला क्वेश्चन है शतरंज में वर्णों की संख्या कितनी होती है, सिक्सटी फोर। ओके अगला क्वेश्चन है यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है। तो यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है, पेरिस में, पेरिस में। ओके तो देखो इसके साथ ही और क्वेश्चन भी देख लो। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है पता है किसी को तो बताना, ठीक है। W H O, W H O और डब्ल्यू टी ओ इनका मुख्यालय है यूनेस्को का पेरिस में है और डब्ल्यू एच ओ और डब्ल्यू टी ओ का है जिनेवा में, ठीक है। इन दोनों का कहाँ पे है, जिनेवा में। और जो I M F, I M F और वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक, ठीक है, इन दोनों का मुख्यालय कहाँ पे है, इन दोनों का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी। तो ये पांच हो गए, पांच काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। डब्ल्यू एच ओ और डब्ल्यू टी ओ कहाँ पे हो गया, जिनेवा। और वाशिंगटन डीसी में किस किस का हो गया, आपका I am F का हो गया और वर्ल्ड बैंक का हो गया। अगला क्वेश्चन है बल का मात्रक क्या है। तो बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन, ठीक है। और अगर ऑप्शन में कुछ और दिया हो उसके हिसाब से भी देख लो, जैसे अगर दिया हो किलोग्राम पर कितना त्वरण का इसका फॉर्मूला क्या होता है बल का? देखो एफ बराबर एम ए होता है, ठीक है। एम का क्या हो गया? किलोग्राम, और ए का क्या हो गया? Metre per second square, metre per second square. तो ये भी हो सकता है KG metre per second square, ठीक है। मात्रक तो निकालना जानते हो, कैसे निकालते हैं? अगर किसी का फॉर्मूला पता है तो उससे मात्रक निकल जाते हैं आसानी से, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है, सऊदी अरब देश की मुद्रा क्या है? सऊदी अरब देश की मुद्रा क्या है? रियाल है, ठीक है। अच्छा, स्वतंत्र भारत का प्रथम जनरल गवर्नर कौन था? तो स्वतंत्र भारत का प्रथम जनरल गवर्नर कौन था? माउंटबेटन, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, चंद्र प्रभा अभ्यारण्य कहाँ पर है? ये है बनारस में, वाराणसी, जो कि यूपी में है चंद्रप्रभा अभ्यारण्य। पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? तो 1556 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, रोम की फुल फॉर्म क्या है? तो रोम की फुल फॉर्म आप जानते होंगे, read only memory, read only O only memory, read only memory, read only memory, ये होगी रोम की फुल फॉर्म। अच्छा, एक और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, रैम की फुल फॉर्म क्या है? R A M. रोम और रैम होते हैं, तो रैम की फुल फॉर्म क्या होगी? Random access memory, okay, random access memory. Nagarjuna बांध किस नदी पर स्थित है? तो देखो नागार्जुन, इसमें क्या आ रहा है? अर्जुन, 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 तो अर्जुन कृष्ण नदी पर, ठीक है। तो ये नागार्जुन बांध है वो किस नदी पर स्थित हो जाएगा? वो हो जाएगा कृष्णा नदी पर। तो नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर स्थित है? कृष्णा नदी पर। भारत ने अपना पहला विश्व कप कब जीता था? भारत ने अपना पहला विश्व कप कब जीता था? तो एट्टी नाइनटीन एट्टी थ्री में, ठीक है, नाइनटीन एट्टी थ्री, उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने पहला वर्ल्ड कप जीता था। और किसने जिताया था? कपिल देव ने, ठीक है। और दूसरा कब जीता था? तो 2011 में जीता था। और ये किसने जिताया था? ये जिताया था महेंद्र सिंह धोनी ने। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो सबसे छोटा महाद्वीप है आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ये 15 क्वेश्चंस मैंने कराए थे, आप बताइए आपने कितने सही किए हैं। और आगे भी रेगुलर वीडियो आती रहेंगी, ठीक है।